इस फैक्स से कोई इंकार नहीं है कि नाश्टा दिन की एक सबसे इंपॉर्टन मील है ट्रेवल टाइज में एक बार फिर से आपका स्वागत है मैं हूँ आपका होस्ट गौरव अगर आपको हमारे वीडियोज पसंद आ रहे हैं तो हमारे चैनल को सबस्क्राइब करिए वीडियोज को लाइक करिए और अपने दोस्तों के साथ शेर करिए इस एपिसोड में हम आपको दिखाने वाले हैं इंडिया वर्सिस पाकिस्तानी नाश्टा पाकिस्तानी जाट्रू फूडीज और पाकिस्तान में छोटे स्टालों से लेकर बड़े रेस्टराँ, कैफे और होटेल अवेलिबल हैं एंडियो तो दे कल्चर डाइवर्सिटी यहां एक हजार से भी ज़्याद आव डिशिस का आप मजा ले सकते हैं चाहे वो हो लाहोर के वर्ल्ड फेमस हलवा पूरी या फिर जाइकदार पराठे और लसी या हो कराची के फेमस निहारी और गर्मा गर्म पाए सबी का जाइका एक बहतरीन कुजीन की याद दिलाता है वेलकम दू ट्रेवल टाइब्स मैं हूँ गौरव आज के इस एपिसोड में जैसे की पहले भी हमने आपको बताया कुछ नाश्टे की आइटम स्कूर करेंगे पहला हमारा स्टॉप है मोहमाद इकबाल रेस्टॉप तो हमारे साथ है इम्रान जो कि मोहमाद इकबाल में करीबन पांक साल से उपर हो गया इनको काम करते हुए इम्रान भाई आज हम दो चीज़े यहां प्रेक्फर्स की अपी ट्राइ करने वाले है एक हलवा पूरी और दूसरा है आलू का पराटा अल्वा पूरी परील प्रियोत हो अल्यों संथ मेरे तो हमारे साथ रप्सक्रा के अवहारे साथ है गया हाहए स vergस्ता है जो की महामाद अकबाल रेस्टॉण के ओनिर है अपकर चाना में धिक्क तो कालुटी जो अभी तक हम इन करते हैं कि अच्छी चीज और अच्छी और फ्रेश बिल्कुल जो है उनको सप्लाई करें और कस्टूमर के साथ ची मलब सर्वीस हो और हर चीज जो है ना कस्टूमर को अच्छी चीज मिले मतलब यह जो एक आपने बात बोली बहुत अच्छी है एक तो मैंने देखा आपका हैं बहुत ही जबन दस्ते हैं उसके इलावा सर्विस जो पूरा आपका स्टाफ है बहुत ज़्यादा फ्रेंडली होता है और सर्विस जो है एक दम टॉप क्लास है वह एक और जो एक खास बात होनी जाए किसी भी रेस्टरों को चलाने के लिए बस सबसे पहले कि इनलों को पीज तोड़ा गाइड किया जाता है कि आप कस्टूमर के साथ अच्छा मदब रवया करें तागे और आंदे के लिए भी दुबारा आए और अच्छी सर्विस दे उनको और रिजन भी एगा फूट के अंदर कि अगर चीज अची मिले कि कस्टूमर को दुबारा रिटन आ बिजन विए इस इनको बें डाएं तो मिलें फूट में कुछ भी नहीं है बहले हैं काम हो या ना हो उस्से तुब कुल भी दूब नहीं है आपका नाच्टा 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 लाइन दू अधर आटम्स हैं मैं लिए दो चीजा हम प्राथा जो आप चने के साथ साथ है और हल्वा पूडिया थे चना है डाटो पूरा बूजिया एक अपर यह पूरा कमबो होता है जबर्दस लग रहा है देखने में अभी खाके हम देखें स्वाद आमशूर और लडी के अमेजिंग होने वाला है तो यह है पूरी दो पूरियों का सैट है साइस देखे काफी पड़ा यह यह पराथा है जो मुझे शुरू से काफी पसंद है उसमें कई तरह के मसाले यह लो तो इसका जैसावाद बहुत अच्छा हो जाता है तो पहले हम शुरूआ जो है करेंगे पराथे के साथ आलू का पराथा है सिर्फ पराथा को बड़े ट्राए करेंगे तो सब्सक्राइब बहुत ही जबर दूस्ते है फुल फ्लेवर्स मसाले एकदम से ऐसे बिल गए है तो एकदम से जैसे ही वह मुमें डाला तो जैसे जो वर्ड मैंने पहले भी उसके है एकस्प्लोजन हुआ एकदम से मसालों का अंदर लाजवाब सवाद है इसको बड़े चले के साथ ट्राए करते है लाजवाब है तोड़ा समय बोलुआ चलना जब स्पाइसी है मगर ओवर्ल फ्लेवर इतने जबर्दस्त हैं लॉट्स अफ लॉट्स अफ स्पाइसी इसमें यूज किये गए हैं जो ऑईल है इसका अलगी एक लंज़ जो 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 जायता है और इसके अंदर काफी मसाले और अडलते हैं तो उससे तेज़ और अच्छा आ जाता है तो मसाले मसाले काफी उसके अज़िये गए हैं उपर मैं देख रहा हूँ अद्रक अपने उपर हरी मिल्च है तो ओवराल जो फ्लेवर है बहुत ही जबर्दस है पूडी आप चने के साथ खाना बसंद करते हैं या हल्वे के साथ चने के साथ ज्यादा तेस्ट आएगा अच्छा अगर यह कॉंसेप्ट क्या है यह तो मैं समझ गया चने के साथ पूडी सफ होती है अब हल्वा क्यों सफ हो जाता है कि पूरी के साथ तेस्ट और अच्छा प्राटी टेइस्ट देश्ट किया है बहुत जबरदस स्वात है then Ceam मुझे टो फॉन अर चेह काया सोजी है और अमना स्टे मिल्क वगर्णा एा तो इसी मिल्क स्टे है और मुझें इसकंत्र स्ते है एल हाई स्ल्वी ऍटी है मुझे सपी calendar Сबस्सक्राइब तρώने है करें में,arsh04 गूड था, पुडी को कम पर कम्रम, को अगे अगर बता हूँ, सबसे जादा मुझे जो फ्लेवर आया वो चनों के अंदर है जो कॉंबिनेशन है आपका पूड़ी और हल्वे का जबरदस है अनबीटेबल एक तम जबरदस कॉंबिनेशन है और पूड़ी जो है ये आलू भुजिया जो है इसके साथ भी बहुत अच्छे लगी मुझे अब पूड़ी को जो है एक बार चने के साथ ट्राइब कर लें और यह पूर लोगों वे बुजिए ओज़ें डर्वाट सेज्टी है को जो पूरा सेट वेर्षिंद वे कष़ें गोस लोह को चना पसन आता है तो आलू भुजिय मोज़े नहीं पर लेते चना अंद आता है अकार्डिंग भी आप शुक्त कम जाला कर लेते हैं जी क्यारी इंडार इंडार भी आफित्म ए प्रहां शुक्कि नाप्सका ज्टायर सिर चुट्ःून ब्रक्ष्ट करणान के बुटिस्या इंडार कोड़ीश या फिर हो अम्रिसरी कुल्चे, इंदौरी पोह जलेबी या फिर क्रिस्पी सत्तू पराठास फ्रॉम बिहार Last but not the least, South India से डोसा, इडली, वड़ा ये सबी नाश्टे के आप्शन एक बेहतरीन कुजीन की याद दिलाते हैं तो अब हम आगे हैं अपने दूसरे पढ़ाव पर जहां कि हम ट्राइ करने वाले हैं इंडियन ब्रेकफस्ट को तो हमारे साथ हैं आज त्रिलोग भाई जो कि मैनेजर हैं बीका नेरवाला अलवर्शा ब्रांच तो आज त्रिलोग भाई हम यहां पर आया हैं तो आज हम क्या ट्राइगरें लें भेकफास्स में तो तीन चीजे हम आज ट्राइगर ने एक जना बढठूरा और पराथा जो आप बोल रहे हैं और एक मत्र कुल्चा तो मैंूज जो का कासित किया मैं बतातों जो का कुल्चा हम लोग इन हाउस बनाते पुट्छा उसमें क् तो हमारा इन हाउस कुल्चा बनता है इवन वो एगलेस होता है तो गैस को पूरी 100% purity मिलती है तो कुल्चा मारा इन हाउस बनता है तो मैं चांगो कि अमने कुल्चा को नहीं चालिए ठीक है तो आने दीजे फिर फूट को फिर हम थोड़ा से देखें हैं क्या-क्या कैसा स्व चोले बटूरे का जो साइज मुझे काफी इंप्रसिव लगा ट्रडिशनली मैं दिली से हो क्योंकि तो दिली में जाता जगाओ पे जो है बटूरा गोली मिलता है ये एक ओल शेप है इसकी तो बहुत ही जबर्दस लग रहा है यहां पर चलिए पहले आई थिंग बटूरे बटूरे में खाए है उसमाई थी को दाल वाल वो स्पीन चीज़े उस करते हैं तो इसमें मुझे पनीर दिख रहा है अंदर आपने मुझे कुछ स्पाइसे मसाले वगारा यूज किये गए और इसके साथ सब किया है चने चने और सैलेड है और आलू है फ्राइड आलू ग् प्राइड बटूरा तो है एक दम क्रिस्पी फलफी बहतरीन कॉलिटी है बच्छोले की बाप करें मेरे लिए बहुत डिफिकल्ट है पताना किसमें क्या क्या मसाले हैं क्योंकि एक दम ऐसे मिक्स हो गए है और ये अलू ट्राइकरते हैं तो आलू आसी ट्राइकर लेते हैं तो ये बॉइल आलू है और उसके पर मसाला आपने यूश किया है बहुत ही जबलदा है और दूसरी आइटम जो आपने और गरी है मतर कुल्चा तो पूरे नौर्स इंडिया में काफी फेमस है अपने वोला ये भी आप खुदी बनाते हैं किसी बेगरी से अप्सोर्स टी ये इन हाउस है और ये एगलेस है अच्छा वरी नाइस है तो ये आप अपने इन हाउस जापकी बिकरी उसमें तियार होता है तो यहां पर इसको कैसे प्रिबेर गाते हैं प्यों बटर इस पर तब रोस्चिल ये भी एक तुम फ्रेश है इसा लग रहा है आज ये बटर ल इसके अंदर बेसिकली टमाटो, और अनियन, कोरियांडर और थोड़े कुछ मिक्स मसाले तो है तो है करके देखके देखिए मैं दुबाई में रहा हूं मुझे तड़ी पर 10 साल की दरी हो गया पर बहुत डिफिकल्ट होता है कि बहुत ही बहुत ही बेटरीन नास्ता आपक बहुत है अभी पराथा फिकल्स की कि शचाने ही अगा है तो आलू का पराथा योगर्ट के साथ पिकल्स कांज है यह मिक्स पिकले और साथ में एक एक और लिगेंगे सुट्टिर नाइस, बाकि इसपर देखिए आपस पर देखिए नोग कुछ नहीं खाते है अगर बहुत तो यह बनाते पर ग्रीन चिली सब करते हैं, तो यह अलू का पराथा है, इसमें अंदर स्टफिंग देखिए, बहुत ही जबर्दस लग रही है, फुल अफ स्पाइस, तो यह अलू है और डिफर्ट यह स्पाइसे जो मुझे देखा है, यह कसूरी मेती है, और रेड चिली है ने ही क्या फिल्द सॉवर के टेस्ट है गजो से ले लिए तो पहले ही योगट या पहले ही योगट फी देखिए लगट मैं बोह रहोाँ आफ सवाद काफी हद तक घर का ही है जैसे even मदरं गर सबला अब बनाते महां ऑर अबंाते स्वाद पनाते सवाद पर बाट जो आंदर जो मसालो का यहां पर यूज होगा है वो बहुत ही एक दफ़ा में दुबार बो लूगा तो काफी कुछ इसमें यूज किया गया है और फिर भी जो पराथे के जो अवराल अगर आप देखेंगे इस वो रिटेन हुई है और टेबल तक भी गरम है अभी बट फिर भी एकदम सौफ्ट है, बट कही जगा में देखता हूं, टेबल तक आते हैं, तो प्लस रबड हो जाता है, प्लस रबड हो जाता है, वो आई थिंक मैदा काफी उस करते हैं, इसमें अब प्योर वीट का ये प्राथा है, कोई मैदा इसमें उस नहीं किया है, तो है अब आप लेक्षा है, और बिल्कुल भी चिपचपानी है, अगर पराथे हों तो वो आता टेबल टेबल पे आते हैं समय, अगर आप उसका ऐसे टच करें तो और ओयल काफी आप तो लगए, हां पे उच भी नहीं है, देखिए, तेखिए, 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 तेख